अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, Aaj ki is video me हम आज बात करेंगे एक digital clamp meter के बारे में। ये digital clamp meter क्या होता है और इसका इस्तेमाल किस तरह करते हैं और इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ पर होता है, यही सारी बातें आपको इस video में आगे बताऊंगा। Video थोड़ी लंबी होगी, लेकिन video पूरी देखें आप, आपको मीटर के बारे में तफसील से पूरी जानकारी मिलेगी। इस मीटर को इस्तेमाल करते हुए एक एक कंपोनेंट को आपको चेक करके बताऊंगा कि इस मीटर का इस्तेमाल किस तरह किया जाता है। दोस्तों, इस clamp meter को और भी नामों से जाना जाता है, जैसा कि टैंक टेस्टर, क्लैम्प टेस्टर। दोस्तों, इस digital clamp meter को डिजिटल इसलिए कहा गया है कि इसमें multimeter के कुछ ऑप्शंस हैं। जो multimeter में जो फीचर्स होते हैं वो भी इसमें ऐड किया हुआ है, कुछ फीचर्स एक्स्ट्रा है, इसलिए इसे digital clamp meter कहा जाता है आज के ज़माने के। पहले clamp meter इस तरह नहीं होते थे, मैनुअल कांटे वाले होते थे, समझे? सिर्फ उसमें एम्प्स चेक करने का फीचर होता था, कोई दूसरे फीचर्स नहीं रहते थे। लेकिन आज के दौर के हिसाब से आज जो मीटर है ये एक डिजिटल है, इसमें कई फीचर्स हैं, जैसा कि आप कैपेसिटर चेक कर सकते हैं, टेम्परेचर चेक कर सकते हैं, हाँ, कोई भी कंपोनेंट्स को आराम से इसमें चेक कर सकते हैं। जो फीचर multimeter में होते हैं वो भी इसमें ऐड है, इसलिए इसे डिजिटल कहा जाता है। इस मीटर के ज़रिए दोस्तों हम कोई भी सर्किट को बग़ैर ब्रेक किए, यानी कि कट किए बग़ैर, सिर्फ इस मीटर को इस तरह टैंक कर कर, कोई भी केबल में इस तरह टैंक कर कर बड़ा आसानी से इस सर्किट में से जितना करंट फ्लो हो रहा है, यानी कि एम्प्स इसमें से जा रहे हैं, उसको हम मेज़र कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, और भी इसके जो फीचर्स है एक एक कर कर के आपको स्टेप बाय स्टेप आगे बताते रहूँगा मैं आपको। Video पूरी आगे तक ज़रूर देखें, शायद हो सकता है आपको कुछ मालूमात हो सके। दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल कलीम, आप देख रहे हैं Tech9india YouTube channel. आप देख रहे हैं Tech9india YouTube channel. आप इस चैनल पर नए हैं तो pls subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली video आप तक पहुंच सके। दोस्तों, और एक भी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाह रहे हैं तो नीचे सब्सक्राइब के बाजू एक JOIN button है, वहाँ पर जाके मेरे चैनल की MEMBERSHIP ले सकते हैं आप। ज़्यादा नहीं, छोटी मोटी MEMBERSHIP है, लेकिन मेरे चैनल को आप सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए आगे चलिए, अब इसके एक एक स्टेप्स आपको मैं चेक करके बताऊंगा। पहले इसमें वोल्टेज किस तरह चेक करते हैं, एम्प्स किस तरह चेक करते हैं। हाँ दोस्तों, अब मेरे पास जो मीटर है, मेरे पास तो दो मीटर है।
एक तो मैक्सटेक का एक है मॉडल 369 और एक एच का एक है। इन दोनों मीटर मेरे पास है, लेकिन मैं इस मीटर के ज़रिए आपको, ताकि इसमें कुछ ऑप्शंस एक्स्ट्रा है, इसलिए इस मीटर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आपको सारे फीचर्स बताऊँगा इसके भी, ये मीटर है, इस मीटर के भी सारे फीचर्स बताऊँगा, स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ को इस्तेमाल करते हुए आपको बताऊँगा। पहले तो आप इस मीटर के बारे में जान लीजिए, आप इसमें क्या क्या ऑप्शंस है, ज़रा देखें गौर से। ये तो पहले ऊपर का क्लैंप है, उसके बाद में एक रोटरी स्विच है जिसे बैंड भी कहते हैं, जिसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऑप्शन है, यानी कि आपको मिला के आठ ऑप्शन है। इसके सात पैरामीटर्स इसके अंदर। यहाँ पर एक सिलेक्टर बटन दिया हुआ है, एक रेंज का बटन दिया हुआ है, एक होल्ड है, एक हर्ष ड्यूटी उसका बटन, ये तो डिस्प्ले है। नीचे प्रोम्स के दो पॉइंट्स है। प्रोम्स का इस्तेमाल हम कब करते हैं वो भी आगे इस, इस वीडियो में बताऊंगा। चलें एक एक चीज़ आपको चेक करते बता रहा हूँ। सबसे पहले हम इस मीटर को ऑन कर लेंगे। जो फर्स्ट ऑप्शन है एनसीवी का, ये एनसीवी क्या है आपको बताऊंगा, नॉन कॉन्टैक्ट वोल्ट। इसको किस तरह चेक करते हैं दोस्तों। हम जब कभी लाइन चेक करते हैं तो टेस्टर का इस्तेमाल करते हैं और टेस्टर से इस तरह लाइन देखते हैं। देखिए इसमें लाइट शो हो रही है आपको गौर से देखने पर। ये हम टेस्टर को हाथ से कनेक्ट करे हुए हैं। ये एनसीवी का मतलब ये है कि आप बगैर कनेक्ट करें, खाली ऊपर से लाइन सप्लाई जा रही नहीं देख सकते। अब यहाँ पर मैं सप्लाई ऑफ है, देखिए यहाँ पर कुछ भी शो नहीं हो रहा। जैसे मैं सप्लाई ऑन करूँगा, देखिए यहाँ पर बज़र का साउंड भी आ रहा है और लाइट एलईडी ब्लैंकिंग हो रही है। जैसे स्विच ऑफ कर दिया मैं, इसमें कोई सप्लाई नहीं है, अब कोई चीज़ शो नहीं हो रही है। तो दोस्तों हम इस मीटर का डिस्प्ले ऑन कर लेंगे। पहले डिस्प्ले तो ऑन है, इसकी बैकलाइट को ऑन कर लेंगे। ये बीच वाले बटन को दो सेकंड के लिए होल्ड करें आप, देखिए डिस्प्ले भी आ गया है। और एक इसमें टार्च का भी ऑप्शन है यहाँ पर। वो टार्च को ऑन करने के लिए सेलेक्ट बटन को फिर दो सेकंड प्रेस करेंगे तो टार्च भी ऑन हो गई। फिर इसी को प्रेस करेंगे, टार्च ऑफ हो जाएंगे। नेक्स्ट ऑप्शन जो है आइम्स का है। आइम्स किस तरह चेक करते हैं वो भी बताऊंगा आपको। मेरे पास एक हंड्रेड वाट्स का बल्ब एक है, एक इमर्शन हीटर एक है और एक पंप मोटर एक। ये तीनों चीज़ों को रन करते हुए आपको बताऊंगा मैं। आइम्स चेक करने के लिए दोस्तों पहले हम इस मोटर को रन कर लेंगे। देखिए मोटर रन हो गई है।
ये दोनों में कि कोई एक तार को आप इस तरह क्लैंप कर लें और देखें, देखें इसमें 1.3, 1.2 एम्प शो हो रहे हैं, यानी कि इस वायर में से कितना करंट फ्लो हो रहा है हम इस मीटर की मदद से चेक कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट अपन इमर्शन हीटर पर चेक करेंगे। मोटर को हटा दे रहा हूँ मैं। ये जो एक इमर्शन हीटर है ये देखते हैं ये कितने एम्प्स हो रहा है। सिर्फ दो सेकंड के लिए लगा के निकालेंगे हम। पहले क्लैंप कर लिया, यहाँ पर ज़ीरो शो हो रहा है देखिए। अब जैसे मैं ऑन करा इसको फाइव एम्स यहाँ पर बता रहा है। देखिए मेरे पास और एक भी मीटर है यहाँ पर, इस पर भी फाइव एम्स आ रहा है, five point two nine, five point two. चलिए इसको बंद कर रहा हूँ क्योंकि ये ज़्यादा गर्म नहीं कर सकते इसको बगैर पानी के। उसके अलावा दोस्तों काफ़ी गर्म हो गया है, इसको हटा देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक सौ वाट्स का बल्ब है, इसको भी लगाएंगे, इसके भी एम्प्स देखेंगे हम। एम्प्स चेक करने का तरीका दोस्तों, सिर्फ जब सप्लाई न्यूट्रल फेज जा रही है तो इन दोनों तारों में सिर्फ किसी एक तार को क्लैंप कर लें और देख लें। अब देखिए ये तो आप लास्ट में थ्री आ रहा है, जैसा ही मैं इसको ऑन किया पॉइंट फोर टू सेवन यहाँ पर बता रहा है, इस पर कुछ भी शो नहीं हो रहा आपको क्योंकि ये ज़ीरो काउंट नहीं करता है, ज़ीरो के बाद से कुछ भी नहीं आता। अगर उसको चेक करना है तो उसका तरीका अलग है फिर, लेकिन मैं clamp meter के बारे में बता रहा हूँ आपको। यहाँ देखिए आप पॉइंट ज़ीरो के बाद एक आया फोर टू सेवन। चलिए एम्प चेक करने का तरीका तो आपको बता दिया हूँ मैं, उम्मीद के समझ में आ गया होगा। दोस्तों इस clamp meter का इस्तेमाल ज़्यादातर इंजीनियर, इलेक्ट्रिशियंस, एसी टेक्नीशियंस इसका ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। ये डोमेस्टिक और कमर्शियल इंडस्ट्रियल में ज़्यादा इस्तेमाल होता है। इसके बाद जो ऑप्शन आ रहा है वोल्ट चेक करने का, वी, वी के बाजू जो मार्क है एसी का मार्क है, अब इस पर जाएंगे हम, फिर वोल्ट चेक करेंगे। दोस्तों वोल्ट चेक करने के लिए हमें यहाँ पर प्रोम्स लगाना पड़ेगा दो, जो कि मेरे पास अभी लगा रहा हूँ। प्रोम्स के देखिए फर्स्ट तो एक कॉमन लिखा हुआ है, कॉमन पर एक आ जाएंगे आपको। उसके बाद में वोल्ट एंड ओम्स, उस पर रेड वायर को लगा देंगे आप। अब यहाँ देखेंगे कि वोल्ट कितने शो हो रहे हैं हमारे पास।
इन दोनों प्रोम्स को हम न्यूट्रल फेज में लगाएंगे और देखेंगे कि वोल्टेज कितना आ रहा है। ये डिस्प्ले पे देखिए दोस्तों 235 है यहाँ पर। अब मेरे पास कितना शो हो रहा है देखेंगे, ये मीटर पे कितना शो हो रहा है देखेंगे आप, 238। यानी कि हर एक में सबकी एक्यूरेसी सेम नहीं आती, कुछ डिफरेंट डिफरेंट होता है, एक दो का फ़र्क होता है। ये मीटर में 235 आ रहा है, यहाँ पर ये 238 आ रहा है। इस तरह से आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं। एसी वोल्ट, AC voltage अब ये सिंगल फेज चेक कर रहा हूँ मैं, वोल्टेज शो हो जाएगा। उसके बाद जो ऑप्शन आ रहा है आपको है, इस पर आ जाएंगे हम, dc voltage है बैटरी के। अब इसको भी हम चेक कर लेंगे। मेरे पास एक बैटरी है, डीसी वोल्ट किस तरह चेक करते हैं, इसके लिए प्रोम्स को बराबर नेगेटिव और पॉजिटिव बराबर लगाना है। जैसा कि प्लस या रेड लिखा है, रेड मार्क है, ये प्लस है तो मैं इधर प्लस दे रहा हूँ, फिर इधर माइनस दे रहा हूँ। ये सिक्स वोल्ट की बैटरी है, थोड़ी डिस्चार्ज है, लेकिन यहाँ पर जो वोल्टेज शो हो रहा है फाइव पॉइंट ज़ीरो फोर। उसके अलावा आप छोटा एक पेंसिल सेल भी ले लेंगे तो आप माइनस देखिए इसका 1.2 आ रहा है, जबकि इसका 1.5 आना चाहिए, इसका 1.2 आ रहा है। इस तरह से आप डीसी वोल्ट भी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बाकी इसमें डायोड का एक ऑप्शन है, ओम्स है, बज़र है, कंटिन्यूटी है। ये सारे ऑप्शन भी आपको मैं चेक करके बताऊंगा। इसको बैंड चेंज कर लिए हम यहाँ पर आ गए। इसमें क्या क्या ऑप्शन है ये देख लीजिए दोस्तों। इसके बाद सिलेक्ट बटन को हम प्रेस करते हुए इसके ऑप्शन को चेंज कर सकते हैं। जैसा कि आप देखें पहला ऑप्शन आ रहा है ओवरलोड, पहले इसको डिस्प्ले ऑन कर लिया मैं, ऑटो में है, सिलेक्ट चेंज कर रहे, डायोड पर आ गया। उसके बाद फिर प्रेस करें, कंटिन्यूटी है, फिर प्रेस करें, एन एफ है, कैपेसिटर चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम ऑटो में आएंगे। ओम चेक करने के लिए आपको ये ओम्स ला, यानी कि आपकी कोई मोटर हो या रेसिस्टर हो या डायोड हो, यानी कि ज़्यादातर रेजिस्टेंस इसके ऊपर चेक कर सकते हैं हम, किसका रेजिस्टेंस कितना आ रहा है। कोई मोटर का रेजिस्टेंस चेक करना है या कंप्रेसर का रेजिस्टेंस चेक करना है तो हम इसको ओम्स में रखकर चेक कर सकते हैं। अब ये बल्ब का है, बल्ब के हम रेजिस्टेंस कितने चेक करेंगे। फोर्टी वन ओम्स ये बता रहा है।
उसके बाद जो ऑप्शन आता है दोस्तों, फिर सेलेक्ट बटन दबाए, डायोड के ऊपर आ गए हम। इसका डिस्प्ले बहुत जल्दी बंद हो जा रहा है। जैसा कि मेरे पास एक डायोड है, इस डायोड को चेक करना है हमें, इसका वैल्यू जो है वहाँ पर शो हो जाएगा आप 534, इधर कुछ भी नहीं आना वैल्यू, ये ओके है। अगर इस तरफ भी कुछ वैल्यू आ गया डायोड में तो डायोड फेल है। डायोड के बाद जो ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, ये कंटिन्यूटी का है, यानी कि ये कंटिन्यूटी हम कोई भी चीज़ की चेक कर सकते हैं जिससे बज़र साउंड आता है। देखिए साउंड आ रहा है बज़र का। हम फ्यूज़ चेक करना है, कोई वायर ब्रेक हो गया, किसी को चेक करना है। यहाँ पर फ्यूज़ तो नहीं है मेरे पास। कोई भी चीज़ की कंटिन्यूटी चेक करना है, यानी कि वो कनेक्ट है या डिस्कनेक्ट हो गया है, उसको चेक करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ये ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए बज़र साउंड आ रहा है इसमें। उसके बाद जो ऑप्शन आ रहा है दोस्तों एन एफ, ये एन एफ और यू एफ से क्या है, नैनो फैरेड, माइक्रो फैरेड, आप कैपेसिटर चेक कर सकते हैं। चलिए एक कैपेसिटर चेक करके बताऊंगा आपको मैं। मेरे पास जो कैपेसिटर है नाइन एम एफ डी का है, इसको भी चेक करके देख लेंगे इसका वैल्यू क्या आ रहा है। कुछ सेकंड के लिए होल्ड करना पड़ेगा। देखिए 9.13 आ रहा है, देखिए 9.13। इस तरह से किसी कोई और कैपेसिटर चेक करेंगे। और मेरे पास 55 प्लस 2.5 का एक कैपेसिटर है, देखें इसमें चेक करेंगे हम। यहाँ पर 55 शो होना चाहिए। देखिए 55 आ गया यहाँ पर। अब उसके बाद में ये जो है फैन का है, 2.5 आना चाहिए यहाँ पर। देखिए ये भी 2.5 आ रहा है, ये कैपेसिटर भी ओके है। इसके बाद दोस्तों हम चारों ऑप्शन तो देख लिए। इसके बाद जो ऑप्शन है हमने ये हॉर्स का है। हॉर्स के मेन हमारे पास इंडिया में जो पावर की फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है वो चेक करने के लिए यहाँ पर तो 50 हॉर्स होती है। एक बार सप्लाई में देंगे हम।
ये वोल्टेज आ गया 48.1% आ रहा है इसमें, जबकि हमारे पास 50 होती है, एक दो परसेंट आगे पीछे होते रहता है। हर्ट्ज एंड ड्यूटी देखिए यहाँ पर परसेंटेज बता रहा है, देखिए आपको सारे ऑप्शन तो हम ये देख लिए। उसके बाद में और एक भी ऑप्शन है जो टेम्परेचर बताता है। इसके लिए हमें इस मीटर के प्रॉम्स को निकाल कर यहाँ पर सेंसर को लगाना होता है। चलिए सेंसर भी लगा कर बताऊँगा आपको मैं। ये मीटर के साथ में आता है दोस्तों, ये ये एक सेंसर है, ये इसकी मदद से हम यहाँ पर टेम्परेचर चेक कर सकते हैं। इसमें भी सेम प्रॉम्स को कॉमन में कॉमन, ओम से ओम्स लगाना है। देखिए यहाँ का टेम्परेचर 20 बता रहा है, 21। इसको हम थोड़ा हीट करेंगे, 23 टेम्परेचर है वहाँ पर। देखिए जैसा मैं हीट कर रहा हूँ टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है। देखिए इस तरह से आप रूम का टेम्परेचर देते, रूम का टेम्परेचर देख सकते हैं और कोई भी चीज़ का टेम्परेचर आप चेक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस मीटर के सारे ऑप्शन मैंने आपको बता दिए, उम्मीद कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप मेरे इस बताने के तरीके से कुछ सीखे तो इस वीडियो को अपने अपने ग्रुपों में शेयर कीजिए और वीडियो के नीचे लाइक बटन है, जाकर वहाँ से एक लाइक ज़रूर कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।